स्टूडेंट्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल एजुकेशन हाईवे पे स्वागत है। आज हम लोग जो लेसन पढ़ने जा रहे हैं उसका शीर्षक है our Indian music stories and anecdotes, हमारी भारतीय संगीत कहानियाँ और लघु कथाएँ, जिसको आर श्रीनिवासन जी ने लिखा था। आर श्रीनिवासन जी इंग्लिश साहित्य के भारत के एक प्रसिद्ध लेखक थे। इनकी स्टाइल जो होती है बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही नरम होती है, ल्यूसिड होती है। He has written many stories, short stories. इन्होंने बहुत सारी लघु कहानियों का चित्रण किया है, लिखा है, एसेज लिखा है। और इनका जो लिखने का टॉपिक होता था जिस पर ये लिखते थे, खास करके वो बहुत ही साधारण या सामाजिक विषय पर इनकी कहानियाँ, लघु कथाएँ लिखने को, लिखने के ये शौकीन थे। आइए थोड़ा पाठ के बारे में हम जान लेते हैं। म्यूजिक जो है उसको लेखक ने यहाँ पे बताया है कि रिफ्लेक्शन ऑफ our emotions, संगीत हमारे भावनाओं का रिफ्लेक्शन है, हमारे इमोशंस का रिफ्लेक्शन है, which comes from our innermost urge and can not be forced or ordered. अगर बात करते हैं उत्तम कला का, उत्तम संगीत का, तो लेखक कहता है कि ये आंतरिक प्रेरणा के कारण होती है। कोई भी सर्वोत्तम कला, सर्वोत्तम कृति, सर्वोत्तम संगीत, ठीक है, किसी के आर्डर से नहीं पैदा किया जा सकता है, किसी के कमांड से नहीं सुना जा सकता है। इसी भाव को लेखक ने बड़े ही अच्छे ढंग से कहानी के माध्यम से यहाँ पर चित्रण किया है। आइए हम मेन टेक्स्ट पढ़ते हैं। कहानी की शुरुआत श्रीनिवासन जी ऐसे करते हैं, the history of Indian music is brimming with stories and anecdotes. Srinivasan ji कहते हैं कि भारतीय संगीत के इतिहास की अगर बात की जाए तो ये क्या है कि बहुत सारी कहानियों को और लघु कथाओं को भारत के संगीत का इतिहास अपने आप में समाये हुए है। भारत के संगीत का भी अपना एक इतिहास है जिसमें कई सारी कहानियां हैं, उसके विषय में लघु कथाएँ हैं। वाई, क्यों है? The very origin of music and other fine arts is in itself a story. किसी भी संगीत का या दूसरी उत्तम कलाओं का उद्गम या पैदा होना, लेखक कहता है कि ये अपने आप में एक कहानी है। किसी भी अच्छी चीज़ का पैदा होना अपने आप में एक कहानी है। किसी संगीत का पैदा होना उसकी भी अपनी एक कहानी होती है, तब वो जा कर के हमारे समक्ष आती है। ये लेखक कहता है origin music and other fine art is in itself a story. आगे देखते हैं इसी संदर्भ में, the creator Brahma made this universe. लेखक कहता है कि विधाता ब्रह्मा जी ने इस संसार की, इस ब्रह्मांड की रचना की है। Creator Brahma made this universe means created this universe. He created a variety of wonderfully beautiful and enchanting things. विधाता ने क्या बनाया इस यूनिवर्स में? बहुत प्रकार के, अ वैरायटी ऑफ वंडरफुल्ली, आश्चर्य से पूर्ण, सुंदरता से पूर्ण, दिल को छूने वाली चीज़ों की झड़ी लगा दी, वैरायटीज ही उनकी खड़ी कर दी। ऐसा लेखक कहता है कि विधाता ब्रह्मा ने इस संसार में आश्चर्य से पूर्ण चीज़ों की वैरायटी बहुत है, ऐसा किया, बहुत सारी सुंदर चीज़ों की लड़ी लगा दी और बहुत सारे दिल को छूने वाली चीज़ों का निर्माण किया। आगे देखते हैं इसी संदर्भ में पैरा टू आपका शुरू होता है। He created the majestic mountain range. क्या क्या बनाया ब्रह्मा जी ने? ही मीन्स विधाता ब्रह्मा, बहुत बड़े दूर में फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण किया। He created majestic mountain range, भयानक विशालकाय दूर तक फैली हुई पर्वत श्रृंखलाओं का निर्माण किया। द थंडरिंग वाटरफॉल्स, और क्या बनाया? गरजते हुए गिरते हुए वाटरफॉल्स का निर्माण किया, झरनों का निर्माण किया। And the giant forest trees, और जंगल के विशाल काय वृक्ष का निर्माण किया। आप जंगल में या जंगल के देखे होंगे, बट वृक्ष, पाकड़ का वृक्ष, पीपल का वृक्ष, बड़े बड़े वृक्ष इतने विशाल काय होते हैं कि जिसमें कई बीघे में कहो अकेले आ जाएं, इतने विशालकाय होते हैं। इसको विधाता ब्रह्मा ने बनाया। As also the nimble deer, और अगर हम छोटे में बात करें सजीवों में, तो उसने शर्मीले हिरन भी बनाए, जो शर्म करते हैं, भगते हैं, चौकन्ने रहते हैं, हमेशा एक्टिव रहते हैं, निम्बल डियर बनाया। द कलरफुल पीकॉक्स, और रंग बिरंगे मोर को बनाया। पीकॉक्स बहुत ही रंगा बिरंगा होता है ना। And the exquisite flowers, exquisite flower too beautiful flowers, अत्यधिक सुंदर फूलों का भी निर्माण किया। आप देखें प्रकृति में कितने प्रकार के फूल हैं और सब अपने आप में यूनिक हैं, मैचलेस हैं। तो विधाता ब्रह्मा ने इन चीज़ों का निर्माण किया। फिर लेखक बात को अपने आगे बढ़ाते हुए कहता है, he filled this creation, his creation with beauty. उसने अपनी रचना को सुंदरता से पूर्ण कर दिया, फील्ड कर दिया, चार्म आकर्षण से पूर्ण कर दिया, एंड स्प्लेंडर वैभव से भी पूर्ण कर दिया। ऐसा नहीं केवल उसमें चार्म है, ब्यूटी है, स्प्लेंडर नहीं, स्प्लेंडर भी डाला। बट ही वाज सैड, ये सब करने के बाद भी विधाता ब्रह्मा जो थे वो सैड थे, दुखी थे। कहने का मतलब his concern Saraswati asked him, उनकी सहायिका सरस्वती जी ने उनसे पूछा, Saraswati asked him the reason for his sadness, आपके दुख का क्या कारण है, इसको सरस्वती जी ने उनसे पूछा। फिर आगे देखते हैं हम क्या होता है। पैरा थ्री शुरू होता है आपका। ब्रह्मा सेड, ब्रह्मा जी ने कहा, क्या कहा? It is true I have created all this wonder and charm and shrewd beauty everywhere. ये सच है, इट इज़ ट्रू, ये सच है। I have created, मैंने बनाया है, मैंने निर्माण किया है, रचना की है। All this wonder and charm, यह सभी वंडरपूर्ण और चार्मपूर्ण, आश्चर्यपूर्ण और आकर्षणपूर्ण चीज़ों की मैंने रचना की है। श्रोड सॉर्ड ब्यूटी, उसमें मैंने सुंदरता को हर जगह उड़ेल के रख दिया है, भर के रख दिया है, खूब अधिक मात्रा में। श्रोड ब्यूटी एवरीवेयर, हर जगह। लेकिन क्या दिक्कत है विधाता ब्रह्मा को? But what is the use, लेकिन इस मेरी रचना का या इस मेरे काम का क्या उपयोग है? What is use. My children the human souls simply pass them by, मेरे बच्चे मानव इसको ध्यान नहीं देते हैं, उनके लिए कोई महत्व नहीं रखता है। Simply pass them by means उनके लिए हमें लगता है कोई महत्व नहीं रखता है, वो मोशनलेस हैं, भावना रहित हैं, वो इस पर ध्यान नहीं देते हैं। They do not seem to be sensitive to the beauty around, उनके चारों तरफ जो सुंदरता बिखरी हुई है उस सुंदरता पर वो सेंसिटिव नहीं है, जागरूक नहीं है, ध्यान नहीं देते हैं, उनका चित्त नहीं लगता है, मन नहीं लगता है। आगे फिर देखते हैं, it seems to have been wasted on them, ऐसा लगता है कि यह मेरी रचना जो है उनके लिए वेस्ट है, अच्छी नहीं है, उनके लिए बेकार की चीज़ है, ऐसा मुझे लगता है। विधाता ब्रह्मा जी ने सरस्वती को रिप्लाई किया। This creation seems to be purposeless, और इसलिए मुझे ये रचना, ये संसार उद्देश्यहीन लगता है। और उद्देश्यहीन क्यों लगता है? उनको ये उद्देश्यहीन लगता है। यहाँ पर ऐसा भी अर्थ होगा कि जो ह्यूमन सोल्स हैं उस पर ध्यान नहीं देते हैं, अतः मेरी रचना उद्देश्यहीन उनको लगती है इत्यादि। फिर क्या होता है, सरस्वती पैरा फोर आपका, Saraswati understood his feelings, Saraswati उनकी भावना को समझ जाती हैं कि वो क्या समझ कहना चाहते हैं। एंड टोल्ड हिम, उनसे बोलती हैं, क्या बोलती हैं, आइए देखते हैं। Well let me do my share in this great work, इस महान कार्य में मुझे भी अपना कुछ कार्य करने दीजिए, मैं भी आपकी थोड़ा सहायता कर दूं। You have created all this beauty and splendour, आपने इस संसार में हर प्रकार की सुंदरता और स्प्लेंडर वैभव का निर्माण किया, उसकी रचना की। You have created, आपने रचना की। फिर क्या बोलती हैं Saraswati, I shall create in our children the power to respond, मैं मानव समाज में ऐसी चीज़ पैदा करूंगी कि उनके पास शक्ति आएगी, उनको मैं मोशंस दूंगी, उनके पास शक्ति आएगी कि आपकी इस रचना पर वो ध्यान दें और इसको महत्व दें, इसका स्वागत करें। I shall create in our children the power to respond, to appreciate, यहाँ से देखते हैं, यहाँ से to appreciate and to be uplifted by them, ताकि वो आपकी रचना पर ध्यान दें और उसको आगे बढ़ाएं, उस सृष्टि को आपके आगे बढ़ाएं, उसका यूज करें। I shall give them music and other fine art, other arts, मैं उन्हें संगीत प्रदान करूंगी और दूसरी कलाओं को प्रदान करूंगी, मैं उन्हें संगीत विद्या और दूसरी विद्याओं को प्रदान करूंगी, उनके अंदर ये, अ, चीज़ बुद्धि मैं बैठाऊंगी। ठीक है, आगे देखते हैं। Which will draw out from deep within them, जो उनको आगे लेके आएगा, ड्रा आउट करेगा। कहाँ से ड्रा आउट करेगा? उस उदासी से, उस, उस, अ, केयरलेसनेस से उनको उठा करके वो बाहर लाएगा, जो फीलिंग मैं उनमें दूंगी। Which will draw out from deep within them the capacity to respond to the, उस क्षमता को मैं पैदा करूंगी कि वो आपके इस वैभवपूर्ण रचना को समझें, इस महत्व को समझें। किसको रिस्पॉन्ड करें? द मैजेस्टिक स्प्लेंडर एंड, विचित्र वैभव से पूर्ण और एक्सक्यूटिव चार्म्स, जिसमें अत्यधिक सुंदरता है, and wondrous beauty of all creations, और उस हर चीज़ को वो रिस्पॉन्ड करना शुरू करेंगे जिसमें वांडरस ब्यूटी भरी हुई है, आश्चर्यपूर्ण सुंदरता जिसमें भरी हुई है, उसको वो महत्व देना शुरू करेंगे। पैरा फाइव शुरू होता है यहाँ से आपका।
The great muse then gave us music. ये संगीत का इतिहास है। श्रीनिवासन जी क्या कहते हैं, संगीत हर चीज़ का एक इतिहास है ना, तो भारतीय संगीत का भी इतिहास है। तो यह इतिहास है कि विधाता ब्रह्मा बहुत दुखी थे, तब सरस्वती जी ने संगीत मनुष्य को प्रदान किया, संगीत विद्या मनुष्य को प्रदान की। तो वही the great muse, muse means होता है बच्चों सरस्वती, माता सरस्वती, बुद्धि की देवी, ठीक है। Then gave us music and the other fine arts, फिर हमको अन्य सारी दुर्लभ विचित्र सुंदर कलाएँ और संगीत प्रदान किया। In the hope that through them man would understand something of the divine, ताकि मनुष्य समाज कुछ समझे और कुछ एहसास करे, अंडरस्टैंड करे समथिंग द डिवाइन, कुछ स्वर्गीय प्रतिभा को अपने अंदर एहसास करे। In the in his manifestation, अपने मैनिफेस्टेशन में वो इन चीज़ों को समझे, अपने संसार में स्वर्गीय अनुभूति करे। आगे फिर आता है a strange story yes but it has a great moral. एक विचित्र कहानी है, हाँ, लेकिन इसमें एक नैतिकता भी छिपी हुई है, ग्रेट मॉरल छिपा हुआ है। One of the basic truth, एक स्पष्ट सत्य है या किसी भी कार्य का एक आधार है, उस उस कहानी के सच का एक आधार है। One of the basic truth on which all Indian art is, जिसके ऊपर सभी भारतीय कलाएँ डेवलप्ड हुई हैं, विकसित हुई हैं। Is that true art is never made to order. ये सच है कि सच्ची कला किसी के आदेश से नहीं पैदा होती है। आप किसी को आदेश दें या आपको कोई आदेश दे कि अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करिए तो आप नहीं कर पाएँगे। आपके अंदर से मन से जब आवाज़ आएगी, सेल्फ प्रेरित होंगे आप, तो अपना सर्वोत्तम प्रदर्शन करेंगे। उसी चीज़ को कहते हैं Srinivasan ji never made to order. फिर देखते हैं it comes as a result of an irresistible inner urge. ये कब पैदा होती है? जब जब आंतरिक प्रेरणा हो या ऐसी चीज़ हो जिसका विरोध न किया जा सके तब पैदा होती है। इरिसिस्टिबल जिसका विरोध न किया जा सके। इनर अर्ज आंतरिक प्रेरणा। कोई भी सर्वोत्तम कला, सर्वोत्तम गाना, सर्वोत्तम हुनर आपके अंतर्मन से पैदा होता है। आप देख सकते हैं अपने समाज में ऐसे प्राचीन काल में बहुत सारे विद्वान हुए, कलावान हुए, लेखक हुए, जिनके पास किसी विश्वविद्यालय की, यूनिवर्सिटी की उपाधि डिग्रियाँ नहीं थी, फिर भी उन्होंने अपने आंतरिक प्रेरणा से जिस विषय को चुना उस पर बहुत अच्छा लिखा। प्राचीन आयुर्वेदाचार्य क्या किसी विश्वविद्यालय की डिग्री के मोहताज थे? ऐसा नहीं है। उन्होंने अनुभव किया, उनकी आंतरिक प्रेरणा थी। इस बात को श्रीनिवासन जी यहाँ पे बताना चाहते हैं कि भारतीय संगीत में ऐसे ऐसे संगीत का इतिहास है। और देखते हैं, We hear a song of Tyagaraja. हम अगर सुनते हैं, एक गाना सुनते हैं, किसका गाना सुनते हैं? सॉन्ग ऑफ त्यागराज। त्यागराज संगीतज्ञ थे। अगर हम इनका गाना सुनते हैं एंड आर इंथ्रिल्ड, तो हमें रोमांच हो उठता है। इंथ्रिल्ड होना, रोए खड़े होना, कपकपी छी आ जाना, हमारे अंदर ऐसी फ्रीक्वेंसी पैदा होती है, ऐसा रोमांच होता है कि हम इंथ्रिल्ड हो जाते हैं गाना सुन के। किसका गाना सुन के लेखक कहता है? त्यागराज का उदाहरण देता है। We see a majestic temple tower and gaze on it with wonder. हम किसी बड़ी टेम्पल को, मंदिर को, टावर को जब देखते हैं, निहारते हैं, तो हमारे अंदर उसको देख करके विचित्रता पैदा होती है। ऐसा लगता है कि मन में ये विचार आता है कि इतना विशाल का या इतना सुंदर भला कैसे बना होगा, सरलता नहीं दिखती है उसमें। तो इसके पीछे क्या राज है, लेखक आगे बताता है। We see some of our ancient sculptures. अगर हम अपने कुछ प्राचीन इमारतों को देखते हैं, ancient sculpture, and feel thrilled, हम प्राचीन इमारतों को देख करके भी रोमांचित हो उठते हैं। इसके पीछे इनर अर्ज है, ना कि किसी के आर्डर से ये बनाई गई होगी। व्हाई, क्यों? Behind all such works of art is a great spiritual urge. इन सभी कार्यों के पीछे एक आंतरिक प्रेरणा होती है। ऐसा कार्य तभी होता है जितनी भी विश्व में कोई सर्वोत्तम चीज़ बनी जिसको देख करके आश्चर्य लगता है, वो किसी के आदेश से नहीं बनी, वो उस कलाकार के आंतरिक प्रेरणा से बनी, उसने अपनी आत्मा उसमें उड़ेल दी, तब जा कर के वो उतनी विचित्र लगती है। ठीक है। द आर्टिस्ट, जो कलाकार होता है, who gave them to us, वो हमें देता है, उस कला को हमें प्रदान करता है। Poured their devotion into the shape of such exquisite, exquisite work of art. अपना पूरा समर्पण, पूरा त्याग, पूरी बुद्धि, पूरी फ्रीक्वेंसी, बुद्धि कौशल, आंतरिक प्रेरणा उसमें लगा देता है, तब वो चीज़ हमें सर्वोत्तम लगने लगती है। आप जब अपने आंतरिक प्रेरणा से पढ़ाई करेंगे, न कि अपने अध्यापक के दबाव में, गार्जियन के दबाव में। तब आप सर्वोत्तम रिजल्ट को प्राप्त होंगे। तब आपका रिजल्ट जो है टॉप होगा, यूपी टॉप होगा, अपने स्कूल का टॉप होगा, ठीक है, अपने ज़िले का टॉप होगा। जब आप अपने मन से प्रेरित होकर पढ़ेंगे। कहने का मतलब समझ रहे हैं? ठीक। It was an act of self effacing dedication. ये कब होता है? जब सेल्फ इफेसिंग डेडिकेशन होता है, स्वयं डेडिकेशन होता है, स्वयं से जब कोई प्रेरित होता है, तब उसके अंदर से यह भाव निकलता है। Thanks student. ये आपके इस लेसन का फर्स्ट पार्ट है। लेसन बड़ा ना हो, वीडियो क्लास बड़ी ना हो, इसलिए इसका बचा हुआ अंश हम आपको सेकंड क्लास में बताएंगे, पढ़ाएंगे। आप इसको पढ़ें और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर की जितनी संख्या होगी उतना हमारे लिए इजी होगा। हम अपनी सेवा अधिक समय तक यूट्यूब चैनल पे दे पाएंगे। Thank you.